से साथ ट्विटर पर आए दिन किसी न किसी भर्ती परीक्षा के छात्र ट्रेंड कराते रहते हैं कि दो या तीन साल हो गए उनकी परीक्षा के रिजल्ट निक, कब निकलेगा, और जिनके रिजल्ट आ चुके हैं वो भी दो साल से ट्रेंड करा रहे हैं कि उनकी ज्वाइनिंग कब होगी। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से लेकर रेलवे की परीक्षा के छात्र आए दिन लिखते रहते हैं यहाँ वहाँ। सहायक लोको पायलट की अभी तक बहाली पूरी नहीं हुई है। 2019 में बड़ा हंगामा था इसका, करीब करीब दो साल होने जा रहे हैं। सरकार को पता है कि छात्र बेचैन हैं, नाराज हैं, इस पर कोई ठोस जवाब नहीं आता कि कब रिजल्ट निकलेगा, कब ज्वाइनिंग होगी, मगर इसकी जगह एक नई घोषणा कर दी जाती है। नई घोषणा का मकसद अपनी जगह ठीक हो सकता है, लेकिन स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की लेट लतीफ़ी को लेकर 2018 के वर्ष में एसएससी मुख्यालय के बाहर कितना बड़ा आंदोलन हुआ था, तब क्यों नहीं ख्याल आया। उसके दो साल बाद केंद्र सरकार ने फैसला किया है कि नेशनल रिक्रूटिंग एजेंसी बनाई जाएगी। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन भी राष्ट्रीय संस्था थी जिसका काम था समय पर परीक्षा कराना और रिजल्ट निकालना। वो काम वो संस्था क्यों नहीं कर सकती थी? इस नई संस्था के ऐलान से क्या बदलने वाला है, सुनिए मंत्री जी को।
नौकरी के लिए जो युवा होते हैं उनको बहुत परीक्षाएँ देनी पड़ती है और उनको लगभग 20 रिक्रूटमेंट एजेंसीज है, तो कोई 4-5 में अगर परीक्षाएँ देता है तो उतनी परीक्षा उतनी जगह जाना, ये सब समाप्त करने के लिए एक ऐतिहासिक फैसले में नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, राष्ट्रीय भर्ती संस्था, ये परीक्षा लेने वाली कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट ये लेगी और इसका करोड़ों छात्रों को लाभ मिलेगा, छात्रों को यानी युवाओं को लाभ मिलेगा जो नौकरी के लिए आवेदन करते हैं। ये मांग थी पूरे युवा पीढ़ी की सालों से, लेकिन नहीं हो रहा था। लेकिन इस एक निर्णय से, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी से एक परीक्षा, उससे उनकी तकलीफ भी दूर होगी, उनका पैसा भी बचेगा और मानसिक स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा।
बदला यही है कि अलग-अलग एजेंसियां परीक्षाएँ कराती थीं, रेलवे अपनी अलग परीक्षा कराती थी, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन अपनी परीक्षा कराती थी। अब भी अलग-अलग परीक्षा होगी, मगर एक एजेंसी कराएगी जो पहले कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट लेगी। करीब 20 प्रकार की परीक्षाएँ एजेंसियां अपनी-अपनी परीक्षाएँ लेती थी, इन सभी को एक एजेंसी के दायरे में लाया जाएगा। यह कितना बड़ा मामला है आप इसी से समझ लें कि ढाई से तीन करोड़ छात्र केंद्र सरकार की भर्ती परीक्षाओं में शामिल होते हैं।
नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी एक शुरुआती परीक्षा कराएगी जिसका नाम होगा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। इसमें पास हुए लोग अलग-अलग विभागों, विभागों की परीक्षा दे सकेंगे। उसमें से जो छंट के जाएंगे स्क्रीनिंग होगी। रेलवे, वित्त विभाग, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, बैंकिंग सेवाओं की परीक्षा इसके जरिए अब होगी। इसके लिए जिला स्तर पर परीक्षा के केंद्र बनाए जाएंगे। लाखों नौजवान अपनी परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। जो पास हो चुके हैं वो ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं, वो अभी भी कर रहे हैं, उनके बारे में भी एक टाइम। 2017 से अगस्त 2020 आ गया, अपनी रिजल्ट परीक्षा के लिए ये लोग पुलिस की लाठियां खा रहे हैं। आए दिन हर राज्य से ऐसी तस्वीरें आती रहती हैं, कहीं कोई समाधान नहीं है। नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की तरह ऐसी क्या नई व्यवस्था होने जा रही है जो पुरानी व्यवस्थाओं से नहीं हो सकती थी? और अगर पुरानी व्यवस्थाओं से नहीं हो सकती थी, पुरानी संस्थाएं किसी काम की नहीं हैं, जो कि लगता भी है कि नहीं हैं, उनकी पुरानी परीक्षाओं को लेकर कोई नीति क्यों नहीं बनती, क्यों नहीं ऐलान होता कि बैकलॉग जो है वो क्लियर किया जाएगा। यही नहीं, centre for monitoring Indian economy ने अपने सर्वे में बताया है कि अप्रैल से लेकर जुलाई तक 1.8 करोड़ नौकरियां कम हो गई हैं पिछले साल के मुकाबले। सिर्फ जुलाई महीने में 50 लाख सैलरीड यानी हिंदी में वेतन भोगियों की नौकरी चली गई है। 50 लाख। हम समझ रहे हैं सुशांत सिंह का केस सबसे बड़ा है, सारी वेबसाइट पर जाकर देखिए कितना कवरेज है, लेकिन 50 लाख लोगों की नौकरी चली गई है, उसका कवरेज कितना है, मैं किसी को कोई अपवाद नहीं छोड़ता। कल ही हिमांशु शेखर ने बताया कि टूर एंड ट्रेवल सेक्टर का अनुमान है कि 4 करोड़ नौकरियां जाएंगी। हिमांशु शेखर ने जुलाई के महीने में छोटे लघु मध्यम उद्योगों के सेक्टर का भी एक अनुमान बताया था कि अगस्त तक 3 से 4 करोड़ नौकरियां जाने का अनुमान है। तो चारों तरफ से करोड़ों लोगों की नौकरियां जाने की खबर आ रही है। इस बीच करोड़ों लोगों की नौकरी जाने पर किसी प्रकार की प्रतिक्रिया आपको नजर नहीं आएगी। 50 लाख सैलरीड क्लास की नौकरी चली गई है, 50 लाख जुलाई के महीने में, उसे लेकर किसी तरह की प्रतिक्रिया नजर नहीं आएगी। आज जब नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी का ऐलान हुआ है तो इस तरह से उत्साह व्यक्त किया जा रहा है जैसे नौकरी देने के मामले में कोई पहल हुई है। ध्यान रखिएगा, ये परीक्षा की एजेंसी है, नौकरी देने की एजेंसी अभी नहीं है। नौकरी देने के मामले में कोई कमिटमेंट नहीं किया जा रहा है। यह भी याद दिलाना जरूरी है कि कुछ हफ्ते पहले रेल मंत्रालय ने ही कहा था कि अगले एक साल तक भर्तियां नहीं होंगी, और पता करें कि किन-किन विभागों में क्या-क्या गुंजाइश है नौकरियों को कम करने की, लोगों को कम करने की। वो खबर कितनी छोटी और मामूली तरीके से कालीन के नीचे सरका दी जाती है और नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की खबर बड़ी कर दी जाती है। इस एजेंसी की खबर इतनी बड़ी हो जाती है कि 8 करोड़ 9 करोड़ लोगों की नौकरी जाने की रिपोर्ट छोटी हो जाती है, वो मंत्रियों के ट्विटर हैंडल पर चिंताओं में कहीं नजर नहीं आती है।
ये काम मेरा बताना है, आप ठीक करते हैं नहीं समझकर मैं आगे बढ़ता हूं। कमाल खान की एक स्टोरी है कि मध्य प्रदेश गुरुग्राम से।